नमस्कार। चांद की थोड़ी सी गप्पें, यह कविता शमशेर बहादुर सिंह जी के द्वारा लिखी गई थी और इनका जन्म 13 जनवरी 1911 को देहरादून में हुआ था। इस कविता में बच्चों की कल्पनाओं का बहुत ही सुंदर तरीके से वर्णन किया गया है। बच्चों ने चांद से अनेक तरीकों से अपना रिश्ता जोड़ करके रखा है और चांद को देख करके उनके मन में बहुत सारी कल्पनाएं, बातें आती हैं। इस कविता में एक छोटी सी लड़की जो 10 या 11 साल की है, आकाश को चांद का वस्त्र समझती है और वह समझती है कि उनके वस्त्रों पर सितारे जड़े हुए हैं। चांद का यह वस्त्र सभी दिशाओं में फैला हुआ है। उस वस्त्र में केवल चांद का गोरा चिट्टा मुखड़ा दिखाई देता है। कविता के अंत में वह चांद के घटने बढ़ने को एक बीमारी बताती है जो कि कभी भी ठीक नहीं होती है। कविता इस प्रकार है। गोल है खूब मगर आप तिरछे नजर आते हैं जरा, आप पहने हुए हैं कुल आकाश तारों जड़ा, सिर्फ मुंह खोले हुए हैं अपना गोरा चिट्टा गोल मटोल, अपनी पोशाक को फैलाए हुए चारों सिमत। छोटी बालिका ये कह रही है कि चांद को देखकर वह कहती है कि आप तो गोल मटोल हैं, खूबसूरत हैं, लेकिन आप थोड़े से तिरछे दिखाई देते हैं और आपने सारे आकाश को अपना वस्त्र बना करके धारण किया हुआ है, यानी कि पहना हुआ है। आसमान में जो छोटे-छोटे चमकते हुए तारे हैं उन्हें देख कर के ऐसा लग रहा है कि छोटे सितारे उन वस्त्रों पर लगा दिए गए हों और चांद का सारा शरीर वस्त्र से ढका हुआ है। केवल उसमें से चांद का गोरा चिट्टा सुंदर मुंह दिखाई देता है और चांद की पोशाक जो है, वस्त्र जो है, सभी दिशाओं में फैले हुए हैं। फिर वह कहती है कि आप कुछ तिरछे नज़र आते हैं जाने कैसे, खूब हैं गो की वाह रे वाह, हमको बुद्धू ही निरा समझा है, हम समझते ही नहीं जैसे कि आपको बीमारी है, आप घटते हैं तो घटते ही चले जाते हैं और बढ़ते हैं तो बस यानी कि बढ़ते ही चले जाते हैं, दम नहीं लेते हैं कि जब तक बिल्कुल ही गोल ना हो जाएं, बिल्कुल गोल। यह मर्ज आपका अच्छा ही नहीं होने में आता है।
छोटी बालिका कहती है कि गोकी का मतलब यहाँ पर है यद्यपि, कहती है कि आप कुछ तिरछे नज़र आते हैं, आपको देख कर के ऐसा लगता है कि आप टेढ़े हो, तिरछे हो, फिर भी आप खूब हो और आपने तो हमें बिल्कुल बेवकूफ़ ही समझ रखा है, बिना अक्ल वाला ही समझ रखा है कि हमें तो कुछ मालूम ही नहीं है। हम भी आपको जानते हैं कि आपको क्या बीमारी है। आप जब घटते हो तो घटने की बीमारी लग जाती है कि लगातार घटते ही जाते हो, और जब आप बढ़ना शुरू कर देते हो तो आप लगातार बढ़ते ही चले जाते हो और इतना बढ़ जाते हो कि पूरी तरह से गोल मटोल हो जाते हो। और हम ये भी जानते हैं कि आपकी यह बीमारी कभी भी ठीक नहीं होगी। इस प्रकार से कविता जो है शमशेर बहादुर सिंह जी के द्वारा लिखी गई थी और उन्होंने माया के सहायक के संपादक के रूप में कार्य किया था और नया पथ और मनोहर कहानियाँ के भी वह संपादक थे। उनकी कुछ अन्य रचनाओं की बात करें तो उन्होंने कुछ कविताएँ चुका भी हूँ, नहीं मैं, इतने पास अपने, उदिता एवं बात बोलोगी आदि सभी का संपादन और लेखन किया था। प्रश्नोत्तर की बात करें तो आप पहने हुए हैं कुल आकाश के माध्यम से लड़की क्या कहना चाहती है? तो इसमें वह कहना चाहती है कि आपने आकाश का वस्त्र पहना हुआ है। दूसरा प्रश्न, कवि ने Chand se gappe किस दिन लगाई होंगी? इस कविता में आई बातों की मदद से अनुमान लगाइए और कारण भी बताइए। पहली जो है उन्होंने की होगी पूर्णिमा को, क्योंकि उस दिन Chand पूरा गोल दिखता है, और अष्टमी से पूर्णिमा के बीच में, क्योंकि Chand का आकार धीरे-धीरे बढ़ता है और अंत में वह गोल हो जाता है। प्रथमा से अष्टमी के बीच गोल Chand का आकार धीरे-धीरे घटने लगता है और वह आधा रह जाता है। प्रश्न, नई कविता में तुक या छंद के बदले बिंब का प्रयोग अधिक होता है। बिंब वह तस्वीर होती है। बिंब क्या होता है? जो शब्दों को पढ़ते ही हमारे मन में उसका एक चित्र बन जाए। जो भी कवि कहना चाहता है उसका हमारे मन में यदि कोई चित्र बन जाता है तो उसे हम बिंब कहते हैं। कई बार कवि कुछ शब्दों की ध्वनि की मदद से ऐसी तस्वीर बना देते हैं और कुछ कवि अक्षरों या शब्दों को इस तरह छापने पर बल देते हैं कि उनसे हमारे मन में कोई चित्र बन जाए। इस कविता के अंतिम हिस्से में Chand को एकदम गोल बताने के लिए कवि ने बी ल कु ल यानी इन शब्दों को अलग-अलग करके लिख दिया, बिल्कुल को।
और यदि तुम इस कविता के और शब्दों को देखोगे तो भी आप देखोगे जैसे गोल मटोल, गोल मटोल को भी उन्होंने तोड़ करके लिखा है। घटते शब्द शब्द को भी लिखा है घ ट ते, और बढ़ते को लिखा है ब ढ ते। इस प्रकार से यहाँ पर कवि ने बिंब बनाया है, चित्र बनाने का प्रयोग जो है वह किया है। अगर आपको इस कविता से संबंधित कोई भी प्रश्न या इसके अर्थ को समझने में कठिनाई आती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख करके मुझे पूछिए, मैं आपके सभी प्रश्नों का जवाब देने की कोशिश करूँगी।